नमस्कार, स्वागत है आपका fast samachar में एक बार फिर। आज हमारे साथ मौजूद हैं shivpuri की बेटी, जिन्होंने हाल ही में 19 फरवरी को आयोजित हुई चंबल संभाग इस चंबल संभाग लेवल पर एक कंपटीशन में पहला स्थान प्राप्त किया है। यहाँ बता दें कि एक सौ उनसठ किलो का वजन उठाकर पावर लिफ्टिंग कर उन्होंने गोल्ड मेडल जीता है। आइए उनसे विशेष चर्चा करते हैं। सबसे पहले तो दीपा जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है fast samachar में।
Thank you sir.
आपने अपने बारे में बताइए कि आप आपकी फैमिली के बारे में कि कौन-कौन आपकी फैमिली में है और कहाँ-कहाँ आपने स्टडी की है, उसके बाद अभी आप स्टडी में क्या कर रहे हो?
मेरी फैमिली में छः लोग हैं, मम्मी हैं और दो भाई है और दो बहनें हैं। मैं स्टडी साइंस स्कूल से कॉलेज कर रही हूँ, बीए फाइनल चल रहा है मेरा। और भैया कारीगरी करते हैं, दीदी मेरी दोनों काम करती हैं शोरूम पर। और दस टेंथ क्लास में नंबर एक स्कूल से किया था और ट्वेल्थ मैंने प्राइवेट रेगुलर किया था मतलब। और अब मैं कॉलेज कर रही हूँ बीए फाइनल। मुझे
तो आपने ये जो आप अभी इसके इसमें आए हो तो जिम में पावर लिफ्टिंग में आपको कैसे लगा कि मतलब पहले से रुचि थी या किसी ने आपको बताया कि आप ये करो तो आपको कुछ आगे बेनिफिट मिलेगा?
नहीं, मुझे किसी ने बताया नहीं, बस भाई ने बोला होगा। मेरा फ्रेंड आता था इसमें जिम में, तो उस भाई ने बोला था कि लड़कियों की ज़रूरत है, मुझे तैयारी करवाना है पावर लिफ्टिंग के लिए। तो मेरे दोस्त ने मुझसे बोला था कि तू जिम जाना स्टार्ट कर दे, तो मैंने सोचा मैं जिम जाकर देखूँ क्या है क्या नहीं। तो भाई ने मुझे सब कुछ बताया कि जिम में ऐसा सब कुछ स्पोर्ट्स से नौकरी वगैरह लगती हैं। तो मैंने सोचा कि मैं करके देखूँ, कर सकती हूँ। भाई ने मुझे बहुत सपोर्ट किया। उनके इनने मुझसे बोला था भाई ने कि मैं तुझे इंडिया लेवल तक पहुँचाऊँगा, तो आज वो पहुँचा रहा है मुझे। स्टेट लेवल भी मैं सेकंड पोजीशन पे आई थी। और अब मैं यहाँ ग्वालियर में वो स्वर्गीय माधव राव सिंधिया जी के स्मृति में भाग लिया था उन्नीस फरवरी को, तो वहाँ गोल्ड मेडल या प्रथम स्थान प्राप्त किया था।
तो आपको यहाँ आने में, आप लड़कों के बीच में रहते हो, आप तैयारी करते हो, लड़कियाँ खासकर जिम में मतलब जिम तो करती हैं लेकिन कंपटीशन की तैयारी जो आप कर रहे हो स्टेट लेवल पर या फिर संभाग लेवल पर, सिटी लेवल पर जो भी, तो आपको कुछ हिचक महसूस नहीं होती कि आपको कैसे आप अपने आप को फील करते हो?
पहले होती थी, लेकिन अब खेलते खेलते आदत सी हो गई, तो अब नहीं होती मुझे, क्योंकि मेरे साथ भाई है तो मुझे किसी बात का डर नहीं है। उनका सपोर्ट मिलता है तो मैं बहुत कुछ कर सकती हूँ।
तो आपने को आप आ, एक बात भी सुनी हमने कि आपके कोच हैं, उन्होंने छः महीने में आपको नेशनल तक पहुंचाने की बात कही थी, तो क्या तालमेल रहता है आपका और वो कितने सफल इस प्रयास में रहे हैं?
छः महीने पहले मैं कुछ भी नहीं थी इस जिम में, मुझे कुछ मालूम नहीं था क्या है क्या नहीं है। लेकिन फिर मैं जिम ने स्टार्ट करी तो भाई ने मुझे एक एक बारी की चीज़ सब कुछ बताई थी कि इसमें ऐसा सब कुछ होता है। उसने भाई ने मुझे सपोर्ट किया बहुत कुछ कि मैं कर सकती हूँ, तो उनने मुझे सब कुछ सिखाया और मैंने भी मेहनत करी और भाई ने मुझे मेरे लिए बहुत मेहनत करी है। उनने मुझे इस लेवल तक पहुँचाया। आज सब कुछ भाई की वजह से ही है मेरे लिए।
आपके पिताजी भी मिस्त्री का काम करते थे और पाँच साल पहले वो एक्सपायर भी हो गए हैं, तो क्या रूपरेखा थी उनकी, आपको कैसे उन्होंने, आप जैसे बहन भाई हो, तीन बहन भाई हो, तो कैसे उन्होंने आपको अपने आप को रखा?
मेरी बहनों ने अब मेरे लिए क्योंकि पढ़ाई छोड़ दी थी और फिर मुझे पढ़ाने की पापा का एक सपना था कि मैं पढ़ लिख के अपनी जॉब लगाऊँ, उनका सपना पूरा करूँ तो मेरी भाई भाई बहनों ने मेरे लिए अपनी पढ़ाई छोड़ दी है, मुझे पढ़ाया है इतनी दूर तक और इसीलिए मैं चाहती हूँ कि मैं उनके लिए कुछ करूँ, कुछ बनूँ और इसलिए मैंने जिम स्टार्ट करी है।
अच्छा, ये बताइए कि आप चंबल जो संभाग लेवल पर आपकी प्रतियोगिता हुई थी उसमें आप कितने वजन के अंडर में आती है और आपने कितने किलो का पावर लिफ्टिंग उठाई और कौन सा मेडल जीता?
चंबल संभाग में मैंने एक सौ उनसठ किलो वज़न उठाया था और प्रथम स्थान प्राप्त किया था और मेरा बॉडी वेट था चालीस।
और कौन सा मेडल आपने जीता?
गोल्ड मेडल जीता है मैंने।
आगे भी आपकी छः मार्च को स्टेट लेवल पर एक कार्यक्रम होने जा रहा है आपका, तो उसमें आपकी क्या तैयारी है, क्या रूपरेखा बनाई है आपने कि क्या आपको उसमें एम है, उद्देश्य क्या रहेगा आपका?
छः मार्च को मेरा कंपटीशन है तो मैं चाहती हूँ वहाँ से ही मैं गोल्ड लेकर आऊँ और अपने देश का नाम रोशन करूँ। इस चक्कर मैंने इस भैया मेरी तैयारी करवा रहा है बहुत अच्छी और मैं चाहती हूँ और मेरी इच्छा भी है मैं गोल्ड मेडल ला सकती हूँ वहाँ से।
ये तो कई लड़कियाँ जो इस फील्ड में आना नहीं चाहती हैं और ऑफिसर बनना चाहती हैं, कहीं बैंक में जाना चाहती हैं, लेकिन आपने उन सबसे हट के इसमें आने की सोचा है, तो क्या क्यों सोचा आपने कि इसमें ही आना है? और हमने सुना है कि आप मतलब नेशनल के बाद में एक जॉब का भी आपका एक सपना है कि आपको नेशनल के बाद जॉब मिल जाएगी, तो क्या पूरा मामला है ये बताइए।
मुझे पता है कि स्पोर्ट्स से लड़कियाँ बहुत नहीं करती हैं ये सब, लेकिन मैं चाहती हूँ कि मैं स्पोर्ट्स से करूँ और उसमें ही नौकरी पाऊँगी। इसलिए पढ़ाई तो आजकल बहुत लोग कर रहे हैं, लेकिन ऐसा ज़रूरी नहीं है कि पढ़ाई से नौकरी लगे, गेमों से ही बहुत नौकरी लगती है। इसलिए मैंने चुन लिया है कि मुझे पावर लिफ्टिंग ही खेलना है और वहीं से नौकरी पाना है।
तो और लड़कियों को आप क्या संदेश देना चाहोगी जो इस प्रतियोगिता में इस इस फील्ड में नहीं आना चाहती हैं?
मैं और लड़कियों को ये देना चाहती हूँ, अगर वो ये स्पोर्ट्स करेंगी तो उनके लिए बहुत अच्छा होगा। और जो लड़कियाँ जो डरती हैं उनसे कुछ मतलब नहीं है, क्योंकि ये करेंगी ना और कर स्पोर्ट्स में करेंगी तो बहुत अच्छा रहेगा इनके लिए। मैं चाहती हूँ अगर ये लड़कियाँ करें और तो मेरे भाई से कांटेक्ट करें, क्योंकि मेरा भाई हर एक जने का सपोर्ट करते हैं।
तो देखा आपने, ये थी shivpuri की बेटी दीपा नरवरिया, जिन्होंने अभी हाल ही में 19 फरवरी में संभाग लेवल पर हुए कार्य कार्यक्रम में एक सौ उनसठ किलो वजन उठाकर प्रथम स्थान पाया और गोल्ड मेडल जीता। आगे भी 6 मार्च को इनका स्टेट लेवल पर इंदौर में कार्यक्रम है, जिसकी रूपरेखा इन्होंने बना रखी है और इनका कहना है कि इनका विश्वास है कि ये गोल्ड मेडल वहाँ से भी फर्स्ट मेडल लेकर आएंगी और आगे नेशनल में भी फर्स्ट या सेकंड इनका सपना है कि ये वहाँ से भी लेके अपनी जो उनका उद्देश्य है कि इनको एक नौकरी और उनका परिवार भी चाहता है कि बेटी की नौकरी लगे, इसलिए और इनके कोच असलम खान भी इनको लगातार तैयारी करवा रहे हैं, जिससे इनका उद्देश्य पूरा हो। जैसे उन्होंने संकल्प लिया है कि छः महीने में इनको नेशनल तक ले जाना है और उनको खिला के वापस लाना है, तो उनका भी एक सपना साकार हो सके।